नमस्कार दोस्तों, क्या दिख रहा है इस वीडियो में आपको? इस तस्वीर में नोटों की हजारों गड्डियां, 500 के नोट, 2000 के नोट, 200 के नोट, एक बिस्तर पर हजारों गड्डियों का अंबार, नोट गिनते कुछ लोग, मशीनों से आती आवाजें जिसमें दनादन नोट गिने जा रहे हैं। वीडियो देखकर एक बार की ऐसा लगेगा जैसे किसी बैंक का ये कैश चैम्बर है या किसी बैंक का खजाना है जहां नोटों की गिनती हो रही है और इतने लोग नोट गिन रहे हैं। लेकिन ये नोट, ये नोटों का खजाना, ये हजारों बंडल पांच पांच सौ के नोटों के, ये बरामद हुए हैं झारखंड में एक आईएएस अधिकारी के सीए के घर से। सीए के घर से वो आईएएस अधिकारी जो 2000 बैच के आईएएस अधिकारी है झारखंड में, यानी कुल 22 साल की उनकी नौकरी है, और उनके सीए के घर से ईडी ने 17 करोड़ कैश बरामद किया है। अभी नोटों की गिनती चल रही है और कैश के साथ साथ ईडी ने सीए के घर से जो कागज बरामद किए हैं उसमें लगभग 8 करोड़ की उनकी संपत्ति, अचल संपत्ति का भी पता चला है, यानी कुल हुए 25 करोड़। यह आगे जा सकता है आंकड़ा, क्योंकि 25 करोड़ मामूली है। देश में ऐसे आईएएस अधिकारी रहे हैं, बीते 20-25 सालों में भी ऐसे आईएएस अधिकारी गिरफ्तार हुए हैं जिनकी जायदाद या जिनकी, जिनका कैश, जो कैश का खजाना 200 करोड़ से लेकर 400 करोड़ तक रहा है। तो फिलहाल ये 17 करोड़ है। और ये जो आईएएस अधिकारी हैं जिनका नाम है पूजा सिंघल, झारखंड में पोस्टेड है, झारखंड काडर की हैं, और ईडी ने उनके 20 ठिकानों पर छापे मारे हैं। नोट गिनने की मशीन का इस्तेमाल तो हो ही रहा है, क्योंकि इतना नोट गिनना आसान नहीं है। अगर दर्जन भर लोग भी गिनने बैठ जाएं बिना मशीन के तो कई दिन लगेंगे। अभी भी घंटे लग रहे हैं, घंटों से गिने जा रहे हैं। और खबर यह भी है कि पूजा सिंघल जो झारखंड में माइनिंग सेक्रेटरी के साथ साथ खनन विभाग के सचिव के साथ साथ दो और विभागों की जिम्मेदारी जिनके कंधे पर थी, और सबसे बड़ी बात पूजा सिंघल के बारे में यह कहा जाता है कि सरकार चाहे जिसकी भी रही हो, चाहे बीजेपी की रही हो, चाहे जेएमएम की रही हो, चाहे रघुवर दास मुख्यमंत्री रहे हो, चाहे आज Hemant Soren मुख्यमंत्री हो, हर सरकार में उनकी तूती भी बोलती रही, मन मुताबिक मन माफिक मलाईदार महकमे भी उनको मिलते रहे, मनपसंद विभाग में पोस्टिंग भी होती रही, और हर पोस्टिंग के दौरान उन्होंने अकूत दौलत कमाया, इतना कमाया जिसका एक छोटा सा नमूना सामने स्क्रीन पर आपको दिख रहा है।
ये भी खबर है कि उनके जो ससुर हैं पूजा सिंघल के, मधुबनी में रहते हैं, उन्हें भी गिरफ्तार किया गया है। और ये जो छापेमारी हुई है कई जगहों पर हुई है, देश भर में पाँच छः ठिकानों पर छापेमारी हुई है, जो खनन मामले में ईडी चूंकि उसकी जांच कर रही थी, जहां भी इनका रिश्ता था पूजा सिंघल का। और ये जो कैश बरामदगी हुई है, ये पूजा सिंघल के सचिव हैं सुमन कुमार, उनके निवास पर बरामदगी हुई है। लेकिन दिलचस्प बात है, सुमन कुमार ने ये कहा है कि ये सत्रह करोड़ जो कैश हैं, ये कैश पूजा सिंघल जी के हैं और अगले फाइनेंशियल ईयर में दिखाने वाले थे। अगले फाइनेंशियल ईयर मतलब अगले वित्तीय वर्ष में इस कैश का हिसाब किताब कहीं आमदनी के तौर पर दिखाने वाले थे। कौन दिखाने वाले थे? जाहिर है आईएएस अधिकारी नहीं दिखा सकती है, उनकी एक सैलरी होती है, इसलिए वो अपनी आमदनी के तौर पर नहीं दिखा सकती हैं। माल दाएं बाएं से, खनन से, माफिया से, माफिया को काम देकर, पट्टा देकर, जो भी जैसे भी कमाया वो सीए के पास था और सीए इसका हिसाब किताब करता कि कैसे इसको ब्लैक को व्हाइट किया जाए। तो ये भी खबर है जो भास्कर में देख रहा हूं कि इनके पूजा सिंघल के जो पति हैं वो पल्स हॉस्पिटल के मालिक हैं, कारोबारी हैं अभिषेक झा। पल्स हॉस्पिटल में भी छापेमारी हुई है। और होता ये शायद जो इनके बयान से पता चल रहा है कि अस्पताल की आमदनी के तौर पर ये सत्रह करोड़ कैश, उसमें लेन देन किसका होता, सीए साहब का कितना कमीशन होता, क्योंकि कैश को जब ब्लैक को जब व्हाइट किया जाता है उसमें बीच में कमीशन खोरी भी होती है, वो हॉस्पिटल के की आमदनी के तौर पर शायद दिखाते। हालांकि सीए ने मीडिया के सवालों का जवाब नहीं दिया और ये बताने में असमर्थ थे कि इतनी रकम उनके पास क्यों आई और उन्होंने क्यों रखा। हालांकि उन्होंने ये बताया कि रकम आईएएस अधिकारी और उनके पति की थी। अब इसमें दिलचस्प बात यह है, पूजा सिंघल एक ऐसी कैरेक्टर जो दो हज़ार बैच के आईएएस अधिकारी हैं, पहले पति से तलाक के बाद उन्होंने शादी की अभिषेक झा से जो कारोबारी हैं। जहां जहां पोस्टिंग रही है उनकी, जैसे चतरा और पलामू में पोस्टिंग रही है, चतरा में पोस्टिंग रही है, उस दौरान भी उन पर घपले घोटाले के आरोप लगे। एक ऐसे एनजीओ को छः करोड़ का एडवांस पेमेंट करने का आरोप लगा, जिसे जिस एनजीओ को मूसली की खेती के लिए छः करोड़ रुपए दिए गए, बाद में पता चला इस तरह का तो कोई काम ही नहीं हुआ, उसकी भी जांच चल रही है। इसके अलावा अवैध खनन मामले में ईडी जांच कर रही है, जिस जांच के सिलसिले में ईडी ने शिकंजा कसा पूजा सिंघल पर, तब ये कैश की बरामदगी हुई है। इसके अलावा झारखंड के खूंटी जिले में वो मनरेगा, खूंटी जिले में जब पोस्टिंग उनकी थी तब मनरेगा में अट्ठारह करोड़ का घोटाला हुआ, उस वक्त वो डीसी थी। जैसे बाकी राज्यों में, यूपी में, बिहार में डीएम बोलते हैं, झारखंड में डीसी बोलते हैं, तो उस वक्त वो डीसी थी, वहां भी घोटाला हुआ। लेकिन अब बात आती है कि पूजा सिंघल हर सरकार में इतनी अहम कैसे रही? 22 साल की नौकरी में बीजेपी सरकार हो चाहे जेएमएम सरकार हो, उन्हें अहम ओहदे कैसे मिले और आज तक नहीं पकड़ी गई, आज पकड़ी गई तब उनका खुलासा हो रहा है, इसका इसकी वजह क्या है? उसी में मैंने एक भास्कर में खबर देखी। आगे मैं इस वीडियो में आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे देश के आईएएस अफसर घोटालों में, घपलों में, भ्रष्टाचार में लिप्त होते हैं और देश के आईएएस अधिकारियों में करीब करीब तेरह फीसदी, बारह से तेरह फीसदी आईएएस अधिकारी हैं जिन पर करप्शन के चार्जेज हैं, जेल जा चुके हैं, जेल में हैं आज भी कुछ, और कुछ जेल से जमानत पर आ चुके हैं और जिंदगी मौत से बिता रहे हैं और उन पर सैकड़ों करोड़ के घपले घोटाले का इल्जाम है। वो कौन है आगे बताने से पहले जरा पूजा सिंघल पर। अब पूजा सिंघल के बारे में मैं देख रहा हूं कि खनन और उद्योग विभाग के सचिव के साथ साथ झारखंड राज्य खनिज खनिज विकास निगम की चेयरमैन है, तीन पदों पर नियुक्त हैं। इस नियुक्ति के खिलाफ भी भूमि सुधार मंच नाम की एक संस्था ने झारखंड हाईकोर्ट में चुनौती दी है। लेकिन इसी में एक जानकारी दिलचस्प ये भी है कि रघुवर दास की सरकार के समय भी एक बार ऐसा भी हुआ कि रघुवर दास मुख्यमंत्री थे, हर सप्ताह सूचना भवन में जनसंवाद का आयोजन करते थे। उस दरमियान फरियादी सीधे उनसे गुहार लगाता था। एक दिन एक फरियादी धनबाद से आया, गौर से सुनिएगा, उसने बताया कि धनबाद मार्केटिंग बोर्ड में उसकी दुकान है, अधिकारी पैसे मांगता है और ऊपर तक पैसा जाता है। कोई मैडम है रांची में, पूजा सिंघल, उनको पैसा पहुंचाना पड़ता है। संजोग देखिए, जिस समय वो आदमी फरियादी शिकायत कर रहा था, उस समय फरियादी के एकदम बगल में पूजा सिंघल बैठी थी। वो नहीं जानता था कि जिनकी शिकायत कर रहा है, जिस मैडम की, वो बगल में ही बैठी है मुख्यमंत्री के दरबार में। सिंघल उस समय कृषि विभाग के सचिव थी। जब उस बुजुर्ग ने अपनी बातें रखी, पूरा कमरा, मुख्यमंत्री का कमरा ठहाके से गूंज उठा। थोड़ी देर के लिए रघुवर दास भी शांत हो गए। पूजा सिंघल फर्श पर देख रही थी, मानो धरती फट जाए उसमें समा जाए, लेकिन पूजा सिंघल का कुछ बिगड़ा नहीं। उसके बाद Hemant Soren नए मुख्यमंत्री बने, फिर भी पूजा सिंघल को मलाईदार पोस्टिंग मिलती रही और अधिक प्रभावशाली हो गई। पूजा सिंघल ने पहले आईएएस अधिकारी राहुल पुरवार से शादी की। पारिवारिक कलह के बाद, तलाक के बाद उन्होंने अभिषेक से शादी की, जिनका रांची में पल्स अस्पताल है। एक और दिलचस्प जानकारी है, भास्कर के हवाले से ही बता रहा हूं, क्योंकि ये आईएएस अधिकारी अगर अकूत दौलत कमाते हैं, इतना कमाते हैं कि कैश बरामदगी 100 करोड़, 50 करोड़, 150 करोड़ तक होने की जानकारी बीते दो साल बीस सालों में मिली है, और यहां 17 करोड़ तो आप सामने देख रहे हैं, तो उसमें बहुत सारे लोग शामिल होते हैं। उनको बचाने में, उनको संरक्षण देने में, उनके कवच के तौर पर, उनके खिलाफ खबरें न छपे इस तौर पर मंत्री, संतरी, मुख्यमंत्री, नेता वो सब तो होते हैं, कई बार पत्रकार भी होते हैं।
इसमें भी यह है, सूत्र दावा करते हैं कि पूजा सिंघल के करीबी लोगों में झारखंड के कई पत्रकार शामिल हैं। ये लोग अलग अलग संस्थानों में बड़े पदों पर रहकर मैडम के लिए मीडिया मैनेजमेंट का काम करते हैं। मैडम के खिलाफ किसी भी तरह के आरोप प्रत्यारोप आने पर यह लॉबी सक्रिय हो जाती है। मैडम की कृपा से ये लोग पत्रकारिता के आड़ में अलग अलग व्यवसाय का संचालन करते हैं। तो इसका मतलब पूजा सिंघल जी बहुत पहुंची हुई हैं। उसके पहले पलामू में जब डीसी थी उस समय भी उन पर आरोप लगा कि तिरासी एकड़ जंगल की जमीन को निजी कंपनी को खनन के लिए ट्रांसफर कर दिया। ईडी ने कोर्ट में बताया कि उस मामले में भी जांच हो रही। जिस अधिकारी के खिलाफ अगर 10 साल का ही रिकॉर्ड देख रहे हैं तो इतने मामले हों, 10 साल नहीं 14 साल, पहला 2008 का मामला है जो देख रहा हूँ, एनजीओ मनरेगा वाला मामला, उसके अलावा माइनिंग का, और उसके बाद 14 साल से इतने आरोप के बाद इतनी जांच, हाईकोर्ट में शिकायत, और उसके बाद भी वो अधिकारी तीन तीन विभाग की जिम्मेदारी संभाल रही है, मुख्यमंत्री की करीबी है। बीजेपी ने आरोप लगाया है, निशिकांत दुबे जो सांसद है बीजेपी के, कि Hemant Soren के सरकार में Hemant Soren के करीबी हैं, ऐसा निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया। सत्रह करोड़ नगद IAS Pooja Singhal जी और उनके करीबी लोगों के यहाँ से ईडी द्वारा चल रही छापे में बरामद हुआ है। मुख्यमंत्री जी यह करतूत है, मकान, जमीन, जगह, अस्पताल, ठेका पट्टा का हिसाब तो अलग है, पैसे की गर्मी अलगे होता है, ठीक है। लेकिन सवाल ये उठता है, Hemant Soren के पहले रघुवर दास थे, पूजा सिंघल के पर तब भी नहीं कतरे गए, तब भी पूजा सिंघल मलाईदार महकमों में अहम जिम्मेदारी के साथ तैनात रही, और ये तो बताया कि रघुवर दास के सामने उनके बगल में पूजा सिंघल की शिकायत हुई। अब आते हैं जरा आईएएस अधिकारी 20 साल, 15 साल, 10 साल की नौकरी में इतना कमाता है, सरकार के पास शिकायतें पहुंचती है, लेकिन उसके बाद भी कई बार बहुत सारे अधिकारियों का कुछ बिगड़ता नहीं है, कुछ पकड़े जरूर जाते हैं, कुछ की गिरफ्तारियां भी होती है, लेकिन सत्ता का संरक्षण, शीर्ष पर बैठे लोगों की निकटता, सरपरस्ती ऐसे अधिकारियों को फलने फूलने देती है, तभी वो पकड़े जरूर जाते हैं, लेकिन उस बीच हजारों करोड़, सैकड़ों करोड़ का गबन कर चुके होते हैं। और ये मान लें कि एक पूजा सिंघल पकड़ी गई तो ऐसे सौ ऐसे आईएएस अफसर होंगे जिनके बारे में कुछ पता नहीं चलता होगा। अब एक जानकारी मैं देख रहा था, मैं आपको बताता हूं टॉप टेन करप्ट आईएएस अफसर के बारे में भी, लेकिन एक दिलचस्प जानकारी जो संसद में सरकार की तरफ से कहा गया, कैसे करप्ट होते हैं और क्या रेशियो है भ्रष्ट आईएएस अधिकारियों की। आप नेताओं की बात बहुत करते हैं, नेताओं में भ्रष्टाचार है, जो चुनाव आयोग में अपनी संपत्ति के का वो हलफनामा देते हैं, उसमें भी कई बार पता चलता है दस गुनी संपत्ति बढ़ गई पाँच साल में। लेकिन नौकरशाह भी बहुत कमाते हैं और बहुत कम पकड़े जाते हैं, क्योंकि सरकारें तो बदलती हैं। जैसे झारखंड में सरकारें तो बदली बीस साल में, बीस साल में पाँच छः मुख्यमंत्री बदल गए या ज़्यादा, शायद झारखंड में ज़्यादा, लेकिन पूजा सिंघल बाईस साल में वैसे ही उसका ग्राफ करियर का बढ़ता रहा और नोट नोट का छापा खाना ऐसे ही चलता रहा जैसे तस्वीर में आपको दिख रहा है।
मिंट के हवाले से मैं एक जानकारी दे रहा हूं, जो मिंट में मैं दिखा, खबर दिखी कि 2020-21 में पाँच सौ इक्यासी आईएएस अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामले दर्ज किए गए और ये जानकारी 10 मार्च 2021 को केंद्रीय मंत्री जो डीओपीटी के इंचार्ज हैं, संसद में उन्होंने जानकारी दी और उसमें उन्होंने बताया कि 2019-20 में सात सौ तिरपन शिकायतें आईएएस अधिकारियों के खिलाफ मिली, 2018-19 में 643 शिकायतें मिली। ये लिखित जवाब में बताया। एक और दिलचस्प जानकारी जो आगे बताता हूं, वो दरअसल सवाल पूछा गया था सरकार से कि आईएएस और आईपीएस अधिकारियों के खिलाफ कितने केसेस दर्ज हैं। केंद्रीय मंत्री ने यह भी बताया कि 2017 में 623 आईएएस अधिकारियों के खिलाफ शिकायतें थी, जबकि 2016-17 में 380 अधिकारियों के खिलाफ शिकायतें थी और 2015 में 16। तो ये बात थोड़ी समझ में नहीं आई, अभी आंकड़ा मिला नहीं 2014 के पहले का। 2014 में मोदी जी आए, न खाऊंगा न खाने दूंगा के नारे के साथ। हालांकि ये आईएएस अधिकारी राज्यों में पोस्टेड होते हैं, इसलिए जिम्मेदारी केंद्र सरकार की नहीं है, लेकिन एक दर्जन से ज़्यादा राज्यों में बीजेपी की सरकारें हैं, इसलिए फिर बात वहाँ आ जाती है कि सरकारें तो बड़े बड़े तमाम राज्यों में बीजेपी की है और कुछ राज्यों में मध्य प्रदेश जैसे राज्य हैं पंद्रह साल से ज़्यादा बीजेपी है, और भी कई ऐसे राज्य हैं। तो ये 2015 में सिर्फ 16 के खिलाफ शिकायत, जो 2019-20 में मैक्सिमम सात सौ तिरपन आईएएस अधिकारियों के खिलाफ शिकायत, ये सरकार का बयान है संसद में। 16 केंद्रीय केंद्रीय मंत्री ने यह भी बताया कि सीबीआई ने 2016 से अब तक 44 आईएएस और 12 आईपीएस अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। ये है अगर रेशियो के आधार पर देखेंगे अनुपात, करप्ट आईएएस अधिकारियों का अनुपात क्या है, कितने अधिकारी हैं उसमें कितने बेईमान हैं, घुसखोर हैं, लुटेरे हैं, तो एक आंकड़ा है। डीओपीटी के डेटा के मुताबिक अभी सैंक्शन पोस्ट आईएएस का 6553 है, जिसमें 5104 आईएएस अधिकारी अभी काम कर रहे हैं। द प्रिंट की खबर है 1 अप्रैल 2022 की। अब इस आंकड़े को अगर ऐसे देखें कि 5104 आईएएस अधिकारी सर्विस में है, सर्विंग है, और ये जो करप्ट आईएएस अधिकारियों का आंकड़ा अगर देखते हैं, जो सरकारी आंकड़ा है जिसका जिक्र अभी मैंने किया, जो 600 से 750 के आसपास है जिनके खिलाफ शिकायतें मिली, तो इसका अनुपात अगर निकालते हैं तो इसका मतलब 12 से 13 फीसदी आईएएस अधिकारियों के खिलाफ करप्शन के शिकायत है, की शिकायत है। उसमें से कुछ ऐसे होंगे 5-7 फीसदी जो बड़े बड़े घुसखोर होंगे। अब इनका नंबर पूजा सिंघल का टॉप घुसखोर में, टॉप करप्ट आईएएस अधिकारी में कितना नंबर है मैं नहीं कह सकता, लेकिन 100 से नीचे होगा, क्योंकि टॉप 10 आईएएस अधिकारियों का आपको बताने वाला हूं जिनके करप्शन का पहाड़ कितना बड़ा था, उनके मुकाबले ये 25 करोड़ अगर इनकी बरामदगी है तो बहुत कम है, जब तक ये 100-200 करोड़ का आंकड़ा पार न करे। अब ये जरा एक आंकड़ा आपको एक जानकारी देता हूं।
मैं कोशिश करूंगा दूसरे वीडियो में भी विस्तार से घुसखोर आईएएस अधिकारियों के बारे में बताऊं और कैसे ये माल कमाते हैं। कुछ पकड़े जाते हैं, कुछ बच जाते हैं, कुछ रिटायरमेंट के बाद कहीं सेटल हो जाते हैं सैकड़ों करोड़ की जायदाद और संपत्ति के साथ। टॉप टेन आईएएस अधिकारियों की एक लिस्ट मैं देख रहा हूं, किसी वेबसाइट पर छपा है। चार पांच आईएएस अधिकारियों के बारे में बता देता हूं जिससे पता चलेगा कि ये कितने मालदार होते हैं और कैसे होते हैं। देखने में लगता है आईएएस अधिकारी हैं, बड़ा बंगला है, बड़ी गाड़ी है, बड़ा जलवा है, लेकिन उस जलवे के पीछे वो घुसखोर चेहरा है जो सैकड़ों करोड़ कमाकर और आराम से अफसरी झाड़ते हुए जिंदगी गुजार देता है। कई बार कुछ पकड़ा जाए उसकी बदकिस्मती। बहरहाल पकड़े गए लोगों की बात। नितेश जनार्दन ठाकुर आईएएस अधिकारी थे। 2012 में सीबीआई जांच में खुलासा हुआ कि 12 साल की नौकरी में नितेश जनार्दन ठाकुर ने सैकड़ों करोड़ कमाए। पता चला कि कई प्रॉपर्टी के अलावा 200 करोड़ कैश जमा कर रखा। 200 करोड़, ये तो 17 करोड़ बहुत कम है, 10 परसेंट, दो सौ करोड़। 10 लग्जरी गाड़ियां उनके पास थी, लैंड रोवर, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू समेत। नितेश और उनकी पत्नी बंटी बबली की तरह काम करते थे। कई फर्जी कंपनियां थी, शेल कंपनियां बनाकर 300 करोड़ से ज्यादा उन्होंने पंप कर रखा था। ऐसे उसके बाद के एक आईएएस अफसर हैं, टॉप टेन की चूंकि बात कर रहा हूं। जुलाई 2014 में 71 बैच के आईएएस दंपत्ति अरविंद जोशी और टीनू जोशी बहुत चर्चित हैं। ये ये भी बंटी बबली की तरह जीवन भर नोट छापते रहे, मध्य प्रदेश में रहे। लेकिन देखिए, एकेडमिक आईएएस अधिकारी जिसका बैकग्राउंड, जिसका ट्रैक रिकॉर्ड सुनकर बहुत आपको लगेगा क्या अधिकारी है, क्या कितना पढ़ा लिखा है, क्या बैकग्राउंड है, लेकिन जब उसका काला चेहरा, जब काला अध्याय खुलता है तब पता चलता है इस चेहरे के पीछे, इस नकाब के पीछे कितना बड़ा घुसखोर छिपा था। तो टीनू जोशी और उनके पति अरविंद जोशी को डिसमिस किया गया 2014 में। दोनों ऑस्ट्रेलिया से एमबीए करके आए, भारत आए। दोनों ने एक साथ आईएएस का इम्तहान दिया, दोनों एक साथ सेलेक्ट हुए और दोनों मध्य प्रदेश काडर में नियुक्त हुए और जमकर कूटा। इतना कूटा कि सलाखों के पीछे गए और नौकरी से भी गए। खैर, उसके बाद एक नीरा यादव, बहुत चर्चित नाम, यूपी काडर की, उन्नीस सौ इकहत्तर बैच की आईएएस अधिकारी, नौकरी से बर्खास्त भी हुई, दो साल तक उन्हें जेल की सजा भी काटनी पड़ी। लेकिन मुझे याद है नीरा यादव नब्बे के दशक में इतनी हाई प्रोफाइल अधिकारी होती थी यूपी की कि उनकी तूती बोलती थी। उनकी भी कई सरकारों में तूती बोलती थी, समाजवादी पार्टी सरकार हो, बीजेपी सरकार हो, हर सरकार में। और नोएडा अथॉरिटी की चेयरमैन थी और उस दौरान उन्होंने सैकड़ों करोड़ों की जमीनें आवंटित की, उसके बदले जमकर माल काटा और उसके बाद जब पकड़ी गई तो दो साल जेल जाना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट तक गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी जेल की सजा बरकरार रखी, राहत नहीं मिली। एक और सज्जन का नाम है बाबूलाल अग्रवाल, आईएएस अधिकारी, घूसखोर है आईएएस अधिकारी की बात करो टॉप टेन रैंकिंग वाले। हालांकि इस लिस्ट में जो वेबसाइट पर लिस्ट, लिस्ट दिखी इसमें एक नाम मिसिंग है जो मेरे जहन में है, अखंड प्रताप सिंह, यूपी में चीफ सेक्रेटरी थे, मुझे याद है शायद दस साल से ज़्यादा हुआ होगा, तब दो सौ ढाई सौ करोड़ की संपत्ति का पता चला था। पता नहीं इस, इस लिस्ट में उनका क्यों नाम नहीं है, वो मैं रिसर्च करके कल फिर एक दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा। बहरहाल बाबूलाल अग्रवाल छत्तीसगढ़ में अट्ठानवे बैच के अधिकारी थे, दो हज़ार दस में कृषि सचिव रहते हुए पकड़े गए। कुल पाँच सौ करोड़ की रकम इनके चार सौ छियालीस बेनामी खाते में मिले। चार सौ छियालीस बेनामी खाते में पाँच सौ करोड़। सोलह शेल कंपनियां बनाकर हवाला ट्रांजैक्शन के जरिए भी सैकड़ों करोड़ का खजाना इन्होंने जुटा रखा। क्या क्या नहीं करते हैं आईएएस अधिकारी, ये सब सुनते हुए लगेगा कि बड़े नटवर लाल हैं सब, लेकिन दरअसल ऊंचे ओहदों पर रहते हुए करते रहे। और इसका एक सिस्टम होता है, पूरी चेन होती है, बहुत मुश्किल से कोई पकड़ा जाता है। उसी तरह से एक कोई टीओ सूरज हैं, राकेश बहादुर यूपी के दो हज़ार नौ में मायावती राज में सस्पेंड हुए, वो भी बहुत चर्चित अधिकारी रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे अधिकारियों के बारे में मैं देखा, फिर देखा मैंने रिसर्च करते हुए राजस्थान के टॉप फाइव घुसखोर, उसमें भी कई नाम मिले। इंद्र सिंह राव दो हज़ार बीस में इन्हें गिरफ्तार किया गया। नीरज के पवन दो हज़ार सोलह में नीरज के पवन जेल गए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन घोटाले में। इस इनके बारे में भी एक सरकार किसी का भी वो सिक्का इन्हीं का चलता है। नन्नूमल पहाड़िया, इन्हें भी घूस लेते वक्त गिरफ्तार किया गया। अशोक सिंघवी आईएएस अधिकारी, इन्हें भी गिरफ्तार किया गया दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार सत्रह तक सस्पेंड रहे, अभी कहाँ किस हाल में पता नहीं। निर्मला मीना। तो ऐसे आईएएस अधिकारी, जब मैं आंकड़ा आपको बता ही दिया कि लगभग दस से तेरह फीसदी, बल्कि बारह से तेरह फीसदी आईएएस अधिकारियों के खिलाफ करप्शन की शिकायतें हैं, सरकार ने संसद में माना है ऑन रिकॉर्ड। तो फिलहाल ये छोटी मछली है, सत्रह करोड़, जहां ये आपने सुना दो सौ करोड़, चार सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, उसमें तो सत्रह करोड़ मतलब दस परसेंट, पंद्रह परसेंट जो अब तक पकड़ा गया है। और ये भी होता है कि जो ये सत्रह करोड़ पच्चीस करोड़ जिनके पकड़े जाते हैं, समझिए उसके अलावा कितना गुना है जो पता नहीं चलता है। और सबसे बड़ी बात, जो आईएएस अधिकारी बीस करोड़, पच्चीस करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़ कमा लिया, तो क्या लगता है सिर्फ आईएएस कमा रहा है? वो जो ऊपर बैठा नेता है, मंत्री है या मुख्यमंत्री है या और कोई है, वो पूरी चेन है, वो पकड़े नहीं जाते। क्योंकि आईएएस अधिकारी अगर सैंक्शन कर रहा है, कहीं दस्तखत कर रहा है, तो उसके पीछे किसी की रजामंदी भी है, किसी का आदेश भी हो सकता है। तो एक लंबी चेन है और करप्शन का ऐसा जाल है जिस जाल में जो फंस गया वो फंस गया, पकड़ा गया ईडी के जाल में, चाहे इनकम टैक्स के जाल में, जो बच गया वो बच गया, वो मौज कर रहा है। तो फिलहाल ये जो मैडम है पूजा सिंघल, आज पूरे दिन ट्रेंडिंग में है। इनके घर से जो कैश बरामद हुई है, उस बरामदगी की तस्वीर, वीडियो Twitter और सोशल मीडिया पर छाया है। अब देखते हैं कि ये बरामदगी 17 करोड़ कैश, 8 करोड़ की जायदाद यहीं तो तक रुकती है, या ये जो टॉप 10 कैटेगरी है उस कैटेगरी में 100 करोड़ से कम का कोई नहीं है, उस कैटेगरी में शामिल होते हैं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं दोस्तों, फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में। और एक अपील, आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। नमस्कार।